Hello and welcome back to my channel Blossoms with Richa. तो आज मैं आपको एक ऐसे प्लांट के बारे में बताऊंगी जो कि कहने को तो जंगली प्लांट है, बट गमलों में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और गुच्छों में फ्लावरिंग करता है। बहुत से कलर्स, बहुत सी वैरायटीज़ में मार्केट में अवेलेबल है और बहुत ही सुंदर एक बुके सा फॉर्म कर लेता है। आप देख रहे हैं ये हमारा प्लांट। तो ये प्लांट है Lantana का प्लांट। Lantana वैसे तो जंगली वैरायटी कही जाती है और लोग, कुछ लोग कहते हैं कि इसको नहीं लगाना चाहिए, पर ज़मीन में इसको नहीं लगाना चाहिए क्योंकि बहुत तेज़ी से ग्रो करता है और बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई करता है, प्लस दूसरे प्लांट्स की जड़ों को ये कंज्यूम कर लेता है, तो इसलिए इसे ज़मीन में नहीं लगाना चाहिए, बट गमलों में लगाने के लिए बहुत अच्छा प्लांट है, बहुत अच्छे से ग्रो करता है, प्लस फ्लावरिंग तो आप इसकी देख ही रहे हैं कि कितनी बढ़िया है। और छोटे-छोटे गमलों में बहुत आसानी से लग जाता है, इसके लिए कोई बहुत ज़्यादा बड़े गमले की ज़रूरत भी नहीं है। एज अ बोनसाई भी हम इसको बहुत आसानी से डेवलप कर सकते हैं और बिल्कुल भी कोई ख़ास केयर इसकी करने की ज़रूरत नहीं कर पड़ती है। बहुत कम केयर में ये बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है और बहुत सारी फ्लावरिंग हमको देता है। इसकी कई वैरायटीज़ आती हैं, कई कलर्स आते हैं मार्केट में, तो आपको जो कलर्स पसंद हो वो ले सकते हैं। अब आप इसके flowers देख रहे हैं, बीच में येलो हैं, अगल बगल रेड हैं, और जैसे जैसे ये flowers मैच्योर होते जाएंगे ये पूरे डार्क रेड का बंच बनता जाएगा। और स्टार्टिंग में जब ये निकलती है तो कली के बाद ये येलोइश रहता है, तो बीच में कभी येलो रहता है और रेड रहता है, तो देखने में बहुत ही सुंदर और बहुत ही बढ़िया निखर के आता है। मेरे पास इसकी दो वैरायटीज़ हैं, एक ये वाला आप देख रहे हैं और एक येलो वाला है। ये दो वैरायटीज़ मैंने गमले में लगा रखी हैं, बहुत आसानी से लग जाती है। तो सबसे मेन चीज़ ये है कि इस प्लांट को दिन भर की धूप चाहिए। आप इसको ऐसी जगह प्लेस करें जहाँ पर इसको दिन भर की धूप मिले। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो ये धूप में चलने वाला, गर्मियों में खिलने वाला बहुत अच्छा प्लांट है। गर्मियाँ की इस अभी सितंबर अक्टूबर तक यूँ ही चलता रहेगा जब तक कि बहुत ज़्यादा सर्दियाँ नहीं पड़ने लगेंगी। सर्दियों में ये प्लांट थोड़ा सा डॉर्मेंट हो जाता है और इसको आपको ऐसी जगह उस टाइम प्लेस करने की ज़रूरत होगी जहाँ पर इसको धूप तो मिले बट ओस वगैरह और ठंडक ज़्यादा ना पड़े इसके ऊपर, क्योंकि फिर ये अपनी लीव्स ड्रॉप कर देता है और चला जाता है। तो इसलिए ठंडियों में इसको थोड़ा सा बचा के रखने की ज़रूरत होती है। लीव्स तो ये ड्रॉप करता है, बट इसको थोड़ा सा अगर शेडी एरिया में ऐसी जगह रखा जहाँ धूप मिले और शेड भी रहे, ऊपर की ओस वगैरह ना लगे, तो ये साल दस साल यूँ ही चलता रहता है। ये मेरा दो साल प्लांट पुराना प्लांट है जो कि आप देख रहे हैं और बहुत अच्छे से चल रहा है, वर्क कर रहा है और खूब अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। ये समझ लीजिए इसमें पाँचवीं छठवीं बार फ्लावरिंग हो रही है इस सीज़न में और बंचेस में फ्लावरिंग करता है। तो और ज़्यादा सबसे मेन बात है कि इसकी बहुत ज़्यादा कोई भी देखभाल करने की ज़रूरत नहीं होती। आपको एक चीज़ और इसमें ध्यान रखनी होगी कि जैसे ये फ्लावर्स हैं जो हमारे स्पेंट हो गए हैं, तो स्पेंट फ्लावर्स को हमें आ, निकाल देना है, वरना इसमें आ, क्या होगा कि और जो ब्रांचेस हैं वो डेवलप नहीं होंगी। जहाँ से स्पेंट फ्लावर हटेगा वहाँ से ब्रांचेस डेवलप हो जाएंगी। ये देखिए, ये हमारा येलो वाला है, ये भी बहुत ही सुंदर खिल के लगता है। तो ये दो वैरायटीज़ मेरे पास अवेलेबल हैं। तो हम मैं कह रही थी कि इसके जो फ्लावर्स स्पेंड हो जाते हैं उनको आप पिक कर लें, उसको आप निकाल दें, तो एक तो उससे सीड फॉर्मेशन नहीं होगा और दूसरा उससे नई ब्रांचेस डेवलप होंगी और जितनी ज़्यादा ब्रांचेस डेवलप होंगी उतनी ज़्यादा आपका ये जो प्लांट है वो फ्लावरिंग करेगा। प्लस ये जो प्लांट है इसमें नाइट्रोजन की बहुत ज़रूरत होती है, इसको जो नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र है वो चाहिए। ये देखिए, जैसे यहाँ पर ये हमारा स्पेंट फ्लावर था तो मैंने इसको ये तोड़ कर अलग फेंक दिया, क्योंकि ये फिर सीड डेवलप करने लगता है और आपकी फ्लावरिंग कम हो जाती है। तो नाइट्रोजन रिच फ्लावर्स के लिए, फर्टिलाइज़र के लिए आपको इसमें आ, करीब महीने में एक बार एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट दे दें, बस वही इसके लिए काफ़ी है और उसी से ये प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। प्लस फॉज ना इसकी जगह आप सीवीड भी यूज़ कर सकते हैं। सीवीड ग्रेन्यूल्स के बारह तेरह जो बॉल्स हैं वो आप इसमें डाल दें, बस इसके लिए काफ़ी है महीने में एक बार। आ, तो इसका ये फर्टिलाइज़र आप यूज़ करेंगे तो जिस तरह मेरा प्लांट आप लोग देख रहे हैं कि फ्लावरिंग कर रहा है, वैसे ही आपका भी प्लांट फ्लावरिंग करेगा। ना नेक्स्ट चीज़ है कि इसका सॉइल मिक्स हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि हम जब भी बाज़ार से लाते हैं ये प्लांट तो जनरली क्या होता है कि नर्सरीज़ में ये चिकनी मिट्टी में होता है, तो उससे क्या होता है या तो इसमें पानी एकदम रिटेन कर जाता है जिससे कि प्लांट का सड़ने का डर रहता है, या फिर वो ये बहुत जल्दी सूख जाता है।
तो इसलिए हमें इसका सॉइल मिक्स अलग से प्रिपेयर करने की ज़रूरत है। तो इस सॉइल मिक्स ऐसा होना चाहिए जो वेल ड्रेन्ड हो। तो इसमें हमें जो सॉइल मिक्स लेना है उसमें हमें थर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट लेनी है, रेस्ट हमें हाफ़ सैंड और हाफ़ गार्डन सॉइल लेनी है। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम इसका सॉइल मिक्स बना लेंगे और उसमें एक मुट्ठी हम सरसों की खली भी डाल देंगे, तो इससे जो रूट रॉट वाली प्रॉब्लम है वो भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। और इसमें कोई भी इंसेक्ट्स या का अफेक्ट नहीं होता, कोई भी माइट का अफेक्ट नहीं होता, ये यूँ ही फ्लावरिंग करता रहता है। तो इस तरह की सॉइल मिक्स प्रिपेयर करके आप इसको ट्रांसप्लांट करें और ये ध्यान रखें कि जब भी घर में लाएँ तो तीन चार दिन रुक के ही इसको ट्रांसप्लांट करें, वरना फिर ये प्लांट आपका जा भी सकता है। जब तक आपके एटमॉस्फेयर में ये थोड़ा रह जाएगा उसके बाद ही आप इसको ट्रांसप्लांट करें, जो मैंने सॉइल मिक्स बताया है उसमें। और महीने में एक बार बस वर्मी कंपोस्ट या सीवीड फर्टिलाइज़र दे दे, बस इसके लिए काफ़ी है। और खूब बढ़िया से ये फ्लावरिंग करेगा इसी तरह आपका प्लांट जिस तरह की मेरा कर रहा है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो हमारा Lantana plant का। आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। So keep watching and thank you for watching the video.